नमस्कार दोस्तों, वृद्धावस्था इंसान के जीवन का अटल सत्य है। हर इंसान को इस अवस्था से गुजरना है, लेकिन फिर भी हमारे समाज में कितने ऐसे वृद्धजन हैं जिनके चार चार बेटे बहुएँ हैं, फिर भी वृद्धाश्रम में जीवन गुजार रहे हैं। इस वीडियो में हम कुछ ऐसी युक्तियाँ बताएंगे जो किसी भी व्यक्ति की सुख में वृद्धावस्था के लिए बहुत ही ज़रूरी हैं। नंबर एक, चाहे कितने भी संस्कारी बेटे हों, अपनी सारी भौतिक संपत्ति और बैंक बैलेंस उनके नाम ना करें। कुछ हिस्सा अपने पास अवश्य रखें। बच्चों के इस वादे पर निर्भर ना रहें कि वो बुढ़ापे में आपकी सेवा करेंगे, क्योंकि समय के साथ उनकी प्राथमिकता भी बदल जाती है। नंबर दो, ये बात अच्छी तरह समझ लें, बुढ़ापे में आपको रोटी आपकी औलाद नहीं बल्कि आपके द्वारा दिए गए संस्कार देंगे। इसलिए अपने बच्चों को अभी से ही ऐसे संस्कार दें कि वो बुज़ुर्गों का सम्मान करें। अगर आप बच्चों के सामने अपने बुज़ुर्गों के साथ गलत व्यवहार कर रहे हैं तो निश्चित ही कल आपके बच्चे आपके साथ वैसा ही व्यवहार करेंगे। नंबर तीन, अपने स्थायी निवास को ना छोड़ें। ये कड़वा सच है, माता-पिता अपने निवास को छोड़ने के बाद बेटों के घरों में अपने आप को पराया महसूस करते हैं। नंबर चार, जनरेशन गैप के कारण हो सकता है आपको उनका रहन-सहन आदि पसंद ना हो, लेकिन फिर भी अपने बच्चों के कार्यों में कभी भी दखल अंदाजी ना करें। नंबर पाँच, अपने छोटे-छोटे कार्य खुद करने की कोशिश करें। इससे आपका शरीर भी एक्टिव रहेगा और आप किसी के ऊपर भार भी नहीं बनेंगे। नंबर छः, अपने जीवन साथी के साथ प्रेम पूर्वक रहें। सबसे ज़्यादा ज़रूरत इसी अवस्था में एक दूसरे की होती है, क्योंकि बच्चे तो अपने जीवन में व्यस्त होते हैं। अपने साथी के साथ ही आप सुख दुख साझा कर सकते हैं। अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें, व्यायाम और योग को जीवन में शामिल करें ताकि आप किसी पर बोझ ना बने। जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।